दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online ADDA for study YouTube channel पे। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को online ADDA for study channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इक्यावन हज़ार नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर। साथ ही अगर बात की जाए इक्यावन हज़ार नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर सुप्रीम कोर्ट से रास्ता साफ के संबंध में, इसके साथ ही अगर बात की जाए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर, आपको पता होगा कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती और इक्यावन हज़ार शिक्षक भर्ती का दोनों का आपस में एक घनिष्ठ नाता देखने के लिए मिला है। उसकी वजह भी आप सभी को पता होनी चाहिए कि जब उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती चल रही थी उस समय पर शिक्षा मित्रों को लेकर कट ऑफ के संबंध में विवाद हो गया था। मामला सुप्रीम कोर्ट में गया तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के समय उत्तर प्रदेश की योगी सरकार के माध्यम से 2020 में एक मॉडिफिकेशन दाखिल किया गया और उस मॉडिफिकेशन के अंदर दावा किया गया था कि प्रदेश के अंदर इक्यावन हज़ार एक सौ बारह से ज़्यादा पद खाली हैं और इन पदों के लिए भर्ती का विज्ञापन निकाला जाएगा जब ये उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पूरी हो जाएगी तो। लेकिन जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि इक्यावन हज़ार नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में कहा तो था, लेकिन चार साल हो गए अभी तक इस भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हुआ। तो वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर, ये भी लटकी हुई है, ये भी पूरी नहीं हुई, मतलब दोनों तरफ एक पूरी नहीं हुई और दूसरी अभी तक आई नहीं है। इसी बीच यहाँ पर राहत भरी खबर देखने के लिए मिलती है दोनों ही अभ्यर्थियों के बारे में, चाहे वो इक्यावन हज़ार नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के हों या फिर अगर बात की जाए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में। डिटेल में जानकारी आप सभी को दी जाएगी। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को online ADDA for study channel के माध्यम से रियल ऑथेंटिक सबसे पहले मिलती है। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि यहाँ पे इक्यावन हज़ार एक सौ बारह शिक्षक भर्ती को लेकर जो जानकारी दी गई थी वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर सरकार के माध्यम से दी गई थी और उसका मेरे पास नोटिफिकेशन भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आप सभी के सामने देखने के लिए मिल जाता है, जब उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हुआ था तो उसमें दो तरीके से नियुक्ति देखने के लिए मिली थी। पहले आप सभी जानते हैं कि लगभग इकतीस हज़ार बत्तीस हज़ार अभ्यर्थियों को नौकरी दे दी गई थी, बाद में इसके बाद छत्तीस हज़ार छात्रों को नियुक्ति दी गई थी। दो काउंसलिंग देखने के लिए मिली थी, उसके बाद तीसरी काउंसलिंग भी हो गई थी। लेकिन उसी समय सरकार के माध्यम से बताया गया था कि जो एक्स्ट्रा वेकेंट हमारे पास सीटें खाली हैं पोस्ट ऑफ असिस्टेंट टीचर की, मतलब सहायक अध्यापक की जो एक्स्ट्रा वेकेंसी हमारे पास अवेलेबल है, यहाँ पे आप सभी के सामने देखने के लिए मिल जाएगा, वो थी इक्यावन हज़ार एक सौ बारह। यहाँ पे उन्होंने बताया भी था which have not been advertise, मतलब अभी तक इनको विज्ञापित नहीं किया गया है। इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद ऐसे खाली हैं जिनको अभी तक विज्ञापित नहीं किया गया। उसके बाद सरकार के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट में भी इसको लेकर जानकारी दी गई। फिर यहाँ पे आप सभी ने विधानसभा के अंदर देखा, वहाँ पे बताया गया कि तिरसठ हज़ार से ज़्यादा प्राथमिक शिक्षकों के पद खाली हैं। तिरसठ हज़ार के बाद अभ्यर्थी ने मांग करनी भी शुरू कर दी। हाल ही में ट्विटर पर छात्रों की तरफ से मांग की गई थी, जिसको लेकर आप सभी को देखने के लिए मिला। सरकार ने कहा कि रिक्त पदों की जानकारी मांगी गई है।
तो वहीं दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलता है, उनके माध्यम से कहा गया था कि जो यहाँ पे इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद खाली अभी तक इनको एडवर्टाइज नहीं किया गया है। साथ, साथ ही ये भी लिखा हुआ है कि currently no recruitment process has been initiate, मतलब इनके लिए अभी कोई भी भर्ती भी शुरू नहीं की गई है, लेकिन भविष्य के अंदर इन पर जो भर्ती देखने के लिए मिलेगी और उसमें शिक्षा मित्रों को भी मौका दिया जाएगा। लेकिन ये बात तो आप सभी को पता है। सवाल ये है कि यहाँ पे जो शिक्षक भर्ती देखने के लिए मिली वो इक्यावन हज़ार शिक्षक भर्ती के लिए कहा तो गया, लेकिन अभी तक निकली नहीं। उसकी सबसे बड़ी वजह देखने के लिए मिली उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती, क्योंकि सरकार को लगा था कि उनहत्तर हज़ार के हम नियुक्ति पत्र दे देंगे और उसके बाद ये मामले खत्म हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती एक ऐसी भर्ती है जैसे जैसे आगे बढ़ती जा रही है और सरकार के लिए दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन इसी बीच अगर बात की जाए सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से एक मुद्दे को यहाँ पे ख़त्म कर दिया गया है, जहाँ पे छात्रों की तो जीत हुई है लेकिन सरकार को यहाँ पे हार देखने के लिए मिली है। और जैसे जैसे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के मुद्दे खत्म होंगे उतनी ही जल्दी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए रास्ता भी साफ हो जाएगा, क्योंकि दो ही सबसे बड़े मुद्दे देखने के लिए मिले थे। पहला यहाँ पे आंसर की का मुद्दा था और दूसरा मुद्दा देखने के लिए मिला था 6800 को लेकर। 6800 के मामले की सुनवाई अंतिम चरणों में है, लेकिन जज बदल जाने की वजह से अभी फैसला नहीं आ पाया है। लेकिन जैसे ही 6800 का फैसला होता है फिर इक्यावन हज़ार शिक्षक भर्ती के लिए सरकार के पास कोई भी ऐसा मुद्दा नहीं बचेगा, क्योंकि बार बार शिक्षा मंत्री कहते तो हैं कि यहाँ पे पुरानी भर्तियाँ लटकी हुई जिसकी वजह से नई भर्ती नहीं आ रही हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं इक्यावन हज़ार के साथ उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर, जहां पे सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से जो आदेश है वो जारी कर दिया गया है और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर छात्रों की जीत हुई है। और ये जीत कहीं ना कहीं यहाँ पे नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के लिए भी साबित होगी, क्योंकि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन का भी अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं और जब जब मांग की जाती है तब तब यहाँ पे सरकार के माध्यम से कहा जाता है कि पुरानी भर्ती लटकी हुई है जिसकी वजह से नई भर्ती नहीं आ पा रही है। अब यहाँ पे आप सभी को ऑर्डर देखने के लिए मिल जाएगा। इस ऑर्डर के अंदर क्या लिखा हुआ है वो आप सभी के लिए महत्वपूर्ण है। ऑर्डर में सबसे बड़ी लाइन यहाँ पे देखने के लिए मिलती है जो कि बताई जाती है, जैसा कि देखने के लिए मिलेगा the special leave petition are dismiss pending application stand close. मतलब ये है कि जो सरकार की तरफ से स्पेशल लीव पिटीशन फाइल की गई थी उसको यहाँ पे डिसमिस कर दिया जाता है और जो भी यहाँ पे पेंडिंग मामले उनको भी क्लोज कर दिया जाता है। अब सवाल यह है कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर क्या है। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर ये है कि डबल बेंच के माध्यम से एक आदेश दिया गया था जिसमें यह कहा गया था कि एक नंबर कॉमन छात्रों को दिया जाए, ऐसे छात्रों को जो कट ऑफ के अंदर आते हैं अगर एक नंबर पास होने के बाद में, तो ध्यान से सुनिए, एक नंबर पास होने के बाद में अगर वो कट ऑफ के अंदर आते हैं तो उनको यहाँ पर एक नंबर देकर चयनित किया जाए। लेकिन चयनित कैसे किया जाएगा ये सवाल अभी सरकार के हाथ में, क्योंकि सरकार इस मुद्दे को लेकर ज़्यादा क्लियर नहीं किया है। सुप्रीम कोर्ट ने बस उस ऑर्डर को यहाँ पे जारी कर दिया है जो डबल बेंच के माध्यम से दिया गया था।
अब डबल बेंच का आदेश क्या था वो मैंने आपको बता दिया कि ऐसे अभ्यर्थी जो याची हैं, ठीक है, साथ ही ऐसे अभ्यर्थी जिनको यहाँ पे एक नंबर देने की वजह से अगर वो कट ऑफ के अंदर आ जाते हैं तो यहाँ पे उनको चयनित किया जाए, साथ ही उनको जो नौकरी है वो भी यहाँ से दी जाए, ठीक है। अब ये ऑर्डर डबल बेंच ने दिया था, इसको लेकर सरकार सुप्रीम कोर्ट चली गई थी। सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने के बाद क्या हुआ, उनकी याचिका को खारिज कर दिया, मतलब सरकार की एक भी नहीं सुनी है। अब छात्रों की यहाँ पे बात को मान लिया, जो डबल बेंच ने आदेश दिया था उसको यहाँ से बहाल कर दिया गया है। तो ये बात तो बिल्कुल साफ हो गई कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या आदेश दिया और डबल बेंच ने आदेश क्या दिया था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने उस डबल बेंच के आदेश को बहाल कर दिया है। अब सवाल देखने के लिए मिलते हैं बहुत सारे कि क्या यहाँ से उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का रिजल्ट दोबारा से जारी किया जाएगा, चयन सूची भी दोबारा से जारी होगी। तो यहाँ पे एक बात मैं आपको बता दूं, अब यहाँ पे जो परिणाम होगा सरकार के माध्यम से बिल्कुल दोबारा से जारी किया जाएगा। जो जो अभ्यर्थी यहाँ से चयनित होंगे उनका संशोधित परिणाम किया जाएगा। और अगर यहाँ पे एक नंबर से चयनित होने वाले छात्रों को सरकार नियुक्ति देने के लिए या नौकरी देने के लिए विचार करती है, जो कि सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से एक नंबर की बात की गई थी, उन्होंने एक नंबर दे दिया है। अब सरकार इसको लेकर आगे क्या करेगी सरकार पर डिपेंड करेगा। हो सकता है वो अपील कर दे, रिव्यू पिटीशन फाइल करें, वो कुछ भी कर सकते हैं, हम इसके बारे में भी कुछ कह नहीं सकते। लेकिन जो मैं आप सभी को वर्तमान में बता रहा हूँ कि अगर यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पे अब एक नंबर बढ़ेगा तो दोबारा से परिणाम भी जारी किया जाएगा, और अगर अभ्यर्थियों को नौकरी दी जाएगी तो इन छात्रों को दोबारा से चयनित भी किया जाएगा और नई चयन सूची भी जारी होगी। लेकिन यहीं पे एक मामला फंसा हुआ है 6800 को लेकर। 6800 का जो मामला है वो अभी तक क्लियर नहीं हुआ है, उनको कैसे नौकरी दी जाएगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अलावा डबल बेंच के अंदर भी ऐसे मामले लगे हुए हैं जहां पर लगातार सुनवाइयाँ जारी हैं लेकिन क्लियर नहीं हो पा रहे हैं। तो ऐसे में अगर बात की जाए क्या चयनित अभ्यर्थियों की यहाँ से नौकरी जा सकती है, सबसे बड़ा सवाल ये है। तो शायद उनको यहाँ से अब डिस्टर्ब नहीं किया जाएगा। उसकी वजह आप सभी जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पहले ही देखने के लिए मिले थे, तो उनको डिस्टर्ब ना करते हुए आगे सरकार इनको नौकरी अब कैसे देगी, ये सरकार की सरदर्दी है। ऑर्डर आ चुका है, अब ये न्याय विभाग में भेजा जाएगा, न्याय विभाग के माध्यम से इस मुद्दे की समीक्षा की जाएगी, फिर सरकार को दिशा निर्देश मिलेंगे और फिर सरकार इसके क्रम में आगे काम करने वाली है। वर्तमान में जो कंडीशन है मैंने आपको बता दी है कि अगर एक नंबर बढ़ेगा तो छात्रों का दोबारा से परिणाम जारी किया जाएगा, चयन सूची भी जारी की जाएगी जो कि नए अभ्यर्थियों की होगी, लेकिन जो चयनित हो चुके हैं उनको यहाँ से अभी डिस्टर्ब नहीं किया जाएगा। बाकी अब सरकार आगे क्या करती है वो ऑर्डर आने के बाद सरकार की तरफ से फैसला ले लिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा जो फायदा देखने के लिए मिलेगा वो होगा उनहत्तर हज़ार के चयनित अभ्यर्थियों को जो एक नंबर से कट ऑफ के अंदर आ जाते हैं। साथ ही अगर बात की जाए नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर, क्योंकि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के लटके रहने की वजह से नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का मामला भी लटका हुआ था, नए नए मुद्दे देखने के लिए मिले थे उनहत्तर हज़ार के अंदर। अब कम से कम एक मुद्दा खत्म हो गया है, तो यहाँ से नई शिक्षक भर्ती को लेकर भी सरकार का कहीं ना कहीं जो ध्यान है वो आकर्षित होगा। अगर 6800 का मामला भी खत्म हो जाए तो उसके बाद में कोई मामला उनहत्तर हज़ार का नहीं बचेगा और उसके बाद में बड़ी आसानी से नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन सरकार जारी कर सकती है। तो ऐसे में काफ़ी कुछ आप सभी को देखने के लिए मिल रहा है। उम्मीद है कि जल्द छः आठ सौ भी खत्म होकर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन देखने के लिए मिलेगा। बाकी लगातार अभ्यर्थी मांग तो कर ही रहे हैं, अगर सरकार पर प्रेशर बना तो शिक्षक भर्ती का भी विज्ञापन जारी होगा। जो भी अपडेट है लगातार आप सभी को ONLINE Adda For Study channel के माध्यम से दी जाती है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबा लें।